नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त गौरव और स्वागत करता हूं दोस्तों अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज का जो वीडियो है वो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, क्योंकि आज का जो वीडियो है उसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ब्रश हैंडलिंग कैसे किया जाता है। आप लोगों को मैं एक्सरसाइज देने वाला हूं कि किस तरह से आपका ब्रश पे कंट्रोल आएगा। तो आज जो मैं एक्सरसाइज दे रहा हूँ आप लोगों को, आप कोई भी पेपर पे कर सकते हो। यहाँ पे मैं कार्टिज पेपर का यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं किस तरह से लाइन को ड्रॉ कर रहा हूँ। आप ध्यान रखना कि आप बहुत पतले ब्रश का यूज़ मत करना, क्योंकि पतले ब्रश में हम लोगों को कॉन्फिडेंस बहुत कम हो जाता है। इसलिए मैंने काफ़ी बिगनर्स को देखा है कि छोटे छोटे जीरो साइज़ का ब्रश से आ, कुछ कुछ डिटेल्स कर रहे हैं। डिटेल्स के लिए आप यूज़ कर सकते हो, बट painting में जीरो साइज़ का ब्रश बिल्कुल भी यूज़ नहीं होता है। इसलिए आप कोई मोटे ब्रश ले लेना, बहुत ज़्यादा भी मोटे मत लेना, जितना आप हैंडल कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने art एसेंशियल का ब्रश लिया हूँ, आठ नंबर का ब्रश है। तो उसका जो लिंक होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूँगा, वो आप वहाँ से आप परचेस कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देखो कि मैं किस तरह से एक एक लाइन को ड्रॉ कर रहा हूँ, वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, हॉरिजॉन्टल ड्रॉ कर रहा हूँ। और आप लोगों को जैसा कि पता होगा कि आप लोग अगर बहुत बिगनर हो अगर art में, तो हम लोग पेंसिल से भी एक्सरसाइज करते हैं कि पेंसिल को हैंडल कैसे किया जाता है। पेंसिल से हम लोग रिस्ट एक्सरसाइज करते हैं, आप लोगों को पता होगा। अगर नहीं पता तो मैं एक वीडियो बनाया हूँ उसके ऊपर भी, तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगा, वहाँ पर आप देख लेना। तो ये सब आपको एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है, तभी जाके अगर आप painting करते हो तो उसमें आपको कॉन्फिडेंस दिखता है painting में। क्योंकि मैंने काफ़ी लोगों को painting देखा है कि बहुत डर डर के बनाते हैं, तो आपको वो डर को ख़त्म करना है। और ये सब जो मैं एक्सरसाइज आप लोगों को छोटे छोटे एक्सरसाइज दे रहा हूँ, उससे आपका जो डर है ना अंदर का, वो ख़त्म हो जाएगा। इसलिए आप इस तरह से एक्सरसाइज करो। और जैसे कि आप लोगों को पता है, अगर नहीं पता तो मैं बता देता हूँ, मैंने watercolor का सीरीज़ को अभी स्टार्ट किया हूँ। मैं step by step water colour को बता रहा हूँ, वॉशेस को मैंने बताया, फिर स्केचिंग को भी मैं बता रहा हूँ। तो सारा कुछ watercolor में है। प्लेलिस्ट भी है, आप प्लेलिस्ट को जाके चेक कर लेना, वहाँ से आप एक एक वीडियोस को देखो। और स्टेप बाय स्टेप है तो स्टेप बाय स्टेप आप प्रैक्टिस करना, ऐसा नहीं कि कभी ये करे हो कभी वो करे हो, तो ये बेनिफिट नहीं होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो किस किस तरह से मैं कर्व को, जिगजैग टाइप का कर्व को ड्रॉ कर रहा हूँ ब्रश का यूज़ करके। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ और नोटिस करना है कि आपको पूरा ब्रश को यूज़ नहीं करना है, आपको ब्रश का टिप को यूज़ करना है, उसका जो पॉइंट है। यहाँ पे अब मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि किस तरह से ब्रश को मैं एकदम उसका पॉइंट को यूज़ कर रहा हूँ। और जो ब्रश का जो बेली पार्ट होता है, जो बीच का जो पोर्शन होता है, वो हमेशा हवा में रहेगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं लेना, कलर का मात्रा इसमें ज़्यादा होगा। और कोई भी ब्रश ले सकते हो स्टार्टिंग में, लेकिन हाँ एक बात का आप ध्यान रखना, और ये ज़रूरी भी है कि आप पॉइंटेड ब्रश ही लो। बहुत सारे मार्केट में ब्रश आते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप बहुत कॉस्टली ब्रश ले रहे हो। मैंने art एसेंशियल का ब्रश लिया है तो आप कैमलिन का भी ब्रश ले सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत इन्वेस्ट कर रहे हो बिगनिंग स्टेज में। बिगनिंग में बिल्कुल भी इन्वेस्ट मत करना।
और जैसे जैसे आपका प्रैक्टिस होगा वो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि कौन सा ब्रश आपको लेना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं brustro का ब्रश यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो कि brustro का ब्रश में क्या है कि उसका जो पॉइंट है वो किस तरह से ख़राब हो चुका है। तो इस तरह का ब्रश को आपको नहीं लेना है। यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि अगर आप इस तरह का ब्रश को लेते हो तो किस तरह से आपका रिजल्ट आएगा। तो यहाँ पे मैं देखो कि एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, तो देखो एक लाइन की जगह वो दो लाइन ड्रॉ हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर आप ध्यान से देखो तो। तो इसलिए आपको पॉइंटेड ब्रश लेना है। तो पॉइंटेड ब्रश के लिए आप सस्ता से ब्रश लेना, art स्टोर में जाते हो या फिर ऑनलाइन में मैं चेक करके आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा कि कौन सा ब्रश आपको लेनी है। आपने काफ़ी सारे आर्टिस्टों को देखा होगा कि डायरेक्टली ब्रश से पोर्ट्रेट या फिर लैंडस्केप भी जब बनाते हैं तो डायरेक्टली ब्रश से बनाते हैं। तो आपको लगता होगा कि यार इन लोगों का टैलेंट है, शायद हमसे नहीं हो पाएगा, जब आप प्रैक्टिस करते होगे तो नहीं बनता होगा। तो वो इसलिए नहीं बनता क्योंकि आप लोगों ने इस तरह का एक्सरसाइज को प्रैक्टिस नहीं किया है, और वो जो artist बना रहे हैं तो वो लोग इस तरह से एक्सरसाइज को प्रैक्टिस किया करते हैं। मैंने पूरे बहुत सारे यूट्यूब में चैनल्स को देखा है, वो लोग इस तरह से छोटी छोटी एक्सरसाइज को बता ही नहीं रहे हैं, क्योंकि ये सब एक्सरसाइज अगर आप नहीं करते हो तो आप डायरेक्टली अगर आप painting करते हो तो ऑब्वियसली आपका painting नहीं बनता है, बहुत मिस्टेक्स होता है। तो इस तरह का मिस्टेक को कम करने के लिए हम लोग इस तरह से एक्सरसाइज को करते हैं, ठीक है। और एक बात और मैं बोलना चाहता हूँ कि अगर आप चैनल पे न्यू आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे सब्सक्राइबर बढ़ानी है, मैं इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप जो मैं कंटेंट शेयर करूँ वो आप लोगों को उससे बेनिफिट हो सके, आप ग्रो करो। क्योंकि मेरा एक ही मोटिव है इस चैनल का कि मैं आप लोगों को ग्रो करा सकूँ। आप लोग जो जिस भी लेवल पे हो, आप मुझे अगर आप लोगों को कोई भी टॉपिक पे वीडियोज़ चाहिए आप प्लीज़ कॉमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर बनाऊँगा उस पर वीडियोज़, ठीक है। यहाँ पे आप इस तरह से ब्रश का यूज़ करके फ्लावर, लीव्स इस तरह से कुछ कुछ बनाते रहते हो। टेंशन मत लेना, मैं आने वाली जो वीडियोस होगी मैं उसमें स्केचिंग का बात करूँगा, किस तरह से ब्रश से स्केचिंग करते हैं। लेकिन स्केचिंग में जाने से पहले आप पहले इस एक्सरसाइज को फॉलो करो, इस एक्सरसाइज को प्रैक्टिस करो, क्योंकि इस तरह से एक्सरसाइज को आप थोड़ा प्रैक्टिस कर लो तो सप्ताह दो सप्ताह, तो उसके बाद स्केचिंग में जाओगे तो फिर वो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, आप कर पाओगे फिर। इसलिए इस बात का आप ध्यान रखना। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं एक ट्री बना रहा हूँ छोटा सा, ठीक है। तो इसमें आप देखो किस तरह से जो मैं लाइंस बताया उसका यूज़ हो रहा है यहाँ पे। तो ये सब हर जगह यूज़ होता है। आप ह्यूमन फिगर बनाते हो तो छोटे छोटे ह्यूमन फिगर के लिए आप बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं करोगे जब आप painting करते हो तो, और वहाँ पे बस ब्रश से बनाना पड़ता है। तो आप ब्रश तभी बना पाओगे जब आपका ब्रश में कंट्रोल हो। अगर आपके पास ब्रश में कंट्रोल नहीं है तो फिर आप नहीं बना पाओगे। सो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। और जैसा कि मैंने बताया कि प्रैक्टिस करोगे तो ही अच्छा हो पाएगा। तो यही मैं बताना चाहता था। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं छोटा सा एक ह्यूमन फिगर भी बनाया हूँ।
तो यही सब चीज़ें आप छोटी छोटी चीज़ों से आप ग्रो करते हो। छोटे छोटे कोई भी artist एक बैग बड़ा नहीं हो जाता है, वो छोटी छोटी चीज़ों को पकड़ के ही वो आगे बढ़ते हैं। प्रिंसिपल्स को, बेस को, बेस को अगर आपका बेस स्ट्रांग हो गया ना, अगर आप ड्राइंग अगर अच्छा हो गया आपका या फिर बेस स्ट्रांग हो गया watercolor का भी, तो आप बहुत अच्छे लेवल पे art बना सकते हो। ज़रूरी नहीं, अब ये ज़रूरी नहीं कि आप प्रोफेशनली जा रहे हो या फिर हॉबी कर रहे हो, आप जो भी कर रहे हो, लेकिन आपका ये सब जो एक्सरसाइजेज मैं बता रहा हूँ ये सब बहुत हेल्प करने वाला है। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है मैं उसमें यही सब चीज़ें बताने वाला था कि क्या क्या एक्सरसाइज आप लोगों को करनी है डेली बेसिस पे। और।